नमस्का दोस्तों बांगलाराट में आप साभी का स्वागत है आज आप लोग देखेंगे कैसे चार्कोल पेंसिल और ग्राफाइड पेंसिल इन दोनों को मिला के आप लोग कैसे एक ड्रॉइंग स्केज कर सकते हो वह भी बहुत ही आसानी से पहले मैंने यहाँ पर टूबी पेंसिल यूज किया है आउटलाइनों को ड्रॉआ करने के लिए और बहुत ही धीरे धीरे से मैंने यहाँ पर आउटलाइन ड्रॉआ किया है अब मैं थोड़ा फास्ट मोशन करके आप लोगों को पूरे के पूरे जो आउटलाइन है ओ दिखा गया है वो आपका जो measurement है वो ठीक होना चाहिए तो ऐसे ही मैंने यहाँ पर जो picture में यहाँ पर आपको दीखाना चाहता हूँ उसका भी outline मैंने ठीक करके measurement करके देख लिया है और outline drawing sheet पर किया हुआ है और आगे चलते हैं आगे जो hair line है वो यहाँ पर मैंने 10B pencil जो कि एक graphite pencil है उससे किया है तो आप लोग देख सकते हो color थोड़ा fade सा आया हुआ है और यहाँ पर मैंने pencil थोड़ा change कर लिया है यहाँ पर मैंने लिया है charcoal pencil जो कि soft type का charcoal pencil है और hard type का charcoal pencil है आप लोग देख सकते हो color difference आप एकतम clear है ठीक है ना उपर की तरफ जो color आप लोग देख डार्क एरिया है वो आप लोग देख सकते हो थोड़ा सा fade है और थोड़ा सा अलग तरीकल सा है वो मैंने erase कर दिया है और यहाँ पर फीर से मैंने जो कुछ hair line है वो charcoal pencil से कर लिया है चलिए दोस्तों आगे देख लेते हैं जो भी नए मेरे इस channel पर हो फ्लीज सब्सक्राइब कीजिए और मेरे channel को support कीजिए जो कर लूह कर दो दोस्तों कार सक्राइब कर दोस्तों कीजिए झालगे मेरे एक और इस अलगए पनायशारी छोड़दार के बखन दोस्तों आग्टए ऑटन So झाल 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 झाल